Children, class 6, science, revision work for half yearly exam, lesson 8, separation of substances and topic separating solid solid mixtures, है ना बच्चों। मिक्सचर में सॉलिड पार्टिकल को अलग करना कैसे करते हैं, है ना, क्या क्या है प्रोसेस, इसको देखेंगे, ठीक है बच्चों। फर्स्ट हैंड पिकिंग, बच्चों इसको कहते हैं हाथ से चुनना, ठीक है। The components of a solid solid mixture can be separated by picking them with hands. बच्चों कभी-कभी क्या होता है कि दो सॉलिड, अ, सब्सटेंस अगर आपस में मिक्स हो तो उसको चुन के अलग करते हैं। जैसे बच्चों सेपरेटिंग पेबल्स फ्रॉम राइस, अगर चावल में कंकर हो तो हम हम लोग उसे हाथ से चुन चुन कर अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं, यानी चावल से राइस से पेबल्स को अलग करते हैं, ठीक है बच्चों। सेकेंड बच्चों winnowing. In this method, the mixtures is allowed to fall from a height. The lighter components get separated from the heavier ones because of wind या wind or air blow. बच्चों ये ऐसा प्रोसेस है, ऐसा मेथड है जिसमें अगर कोई मिक्सचर्स हो तो उसको ऊंचाई से गिराते हैं, जैसे हस्क फ्रॉम ग्रेन। मान लिया जो बच्चों की दाना में है ना, ग्रेन में जो हस्क भूसा वगैरह होता हो तो उसको ऊपर से गिराते हैं। ऊपर से गिराने से क्या होता है, हस्क लाइटर कंपोनेंट है, यानी हल्का हल्का वाला सब्सटेंस है, कंपोनेंट है, और ग्रेन भारी वाला सब्सटेंस है, है ना। तो जब उसको ऊपर से गिराते हैं तो क्या होता है, हवा के बहने के कारण, हवा के कारण जो हल्का वाला रहता है वो हट जाता है, सेपरेट हो जाता है, और ग्रेन आपको नीचे की ओर गिर जाता है। इस प्रकार हस्क यानी, अ, भूसा को ग्रेन से आसानी से अलग कर सकते हैं, ठीक है। अब आ जाइए बच्चों मैग्नेटिक सेपरेशन। बच्चों मैग्नेटिक सेपरेशन में क्या होता है ना कि मान लिया जाए कि बालू में आयरन पिन मिला हुआ हो तो उसे हम मैग्नेट के थ्रू उसमें जब हम उसको मिलाते हैं, जहाँ पर बा-, अ, मिक्सिंग होता हो सैंड और आयरन, आयरन पिन का, तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, मैग्नेट को ले जाते हैं और ले जाने के बाद, है ना, ले जाने के बाद उसमें क्या करते हैं, डालते हैं, यानी उस मिक्सचर्स में उस मैग्नेट को डाल, डालते हैं और डालने के बाद क्या होता है, मैग्नेट जो होता है सारा आयरन पिन को अपनी ओर अट्रैक्ट कर दे लेता है, अट्रैक्ट कर लेता है और इस प्रकार हम लोग सैंड से आयरन पिन को आसानी से अलग कर सकते हैं। यानी this method of separation is used when one of the components of a mixture is magnetic, that is it is get attracted towards a magnet. यानी मैग्नेट के द्वारा आयरन पिन यानी कोई भी, अ, आयरन हो या फिर फेरस मटेरियल हो, उसको आसानी से सेपरेट किया जाता है मिक्सचर से, ठीक है। अगला बच्चों सब्लिमेशन। बच्चों ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आ, कोई सॉलिड मटेरियल्स को, है ना, सॉलिड सब्सटेंस को चेंज करते, हीट करते हैं, तो हीट करने के बाद वो डायरेक्ट गैस में बदल जाता है, लिक्विड बने बिना, यानी लिक्विड नहीं बनता है, डायरेक्ट गैस हो जाता है, तो उसको हम लोग कहते हैं सब्लिमेशन। यानी sublimation is a chemical process where a solid changes into a gas without going through a liquid stage. यानी लिक्विड बने बिना सॉलिड को हीट करने पर अगर डायरेक्ट गैस बन जाता हो तो उसको हम लोग सब्लिमेशन कहते हैं। जैसे बच्चों कैम्फर यानी कपूर, अमोनियम क्लोराइड, नेफ्थालिन बॉल, ये सब का सब्लिमेशन होता है, यानी ये सबलाइम सब्सटेंस कहलाता है। ये सभी को अगर हीट करते हैं तो वो सॉलिड से डायरेक्ट गैस बन जाता है, लिक्विड बने बिना, है ना, इसलिए इसको सबलाइम सब्सटेंस कहते हैं।